नमस्कार, उम्मीद करते हैं कि आप अच्छे होंगे। हम लोग पिछले वीडियो में काफ़ी कुछ कवर कर चुके थे और लास्ट वीडियो जो था वो था रेफरेंस ज्योमेट्री का। तो अब हम शुरुआत कर रहे हैं एक एक टूल को जानना। तो इसमें वीडियो में यानी इस वीडियो में हम लोग देखेंगे कि कैसे हम first object को बनाते हैं। तो first object को बनाने के लिए यहाँ पर ये मोड देखेंगे तो एक्स वाई जेड तीन डायरेक्शन शो कर रहा है, इसका मतलब ये थ्री डी मोड है। तो जो बनाने का प्रोसेस होता है वो होता है कि पहले हम क्या करेंगे, टू डी स्केच बनाएंगे और उसके बाद से हम उस पर मटेरियल अप्लाई करेंगे। तो यहाँ पर है स्केच। स्केच में जाने के बाद से जैसे हम स्केच पे क्लिक करते हैं हमारे पास ये प्लेन विजिबल हो जाते हैं और प्लेन के बीच में जो जा रहा है वो उसको एक्सिस बोलते हैं और जहाँ पे सभी एक्सिस मिल रहे हैं वो हमारा ओरिजिन है। तो हमने किसी भी प्लेन को सेलेक्ट कर लिया। अब हम ओरिजिन के रेफरेंस से कुछ भी बनाएंगे। अगर हम दूर बनाते हैं तब भी ओरिजिन से रेफरेंस देना होगा और अगर हम ओरिजिन पर ही बनाते हैं तो फिर रेफरेंस की कोई बात ही नहीं है। अब ये जो हमारा स्केच है ये कई तरह से हो सकता है। इसको डिफाइन करने के लिए हम इसमें डायमेंशन भी यूज़ कर सकते हैं और ज्योमेट्रिकल कांस्टेंट भी यूज़ कर सकते हैं। तो जैसे ये ओरिजिन से बना हुआ है, अगर हम इसमें दो डायमेंशन दे दें, चूंकि रेक्टेंगल है तो रेक्टेंगल में होता है एक लेंथ और एक विड्थ, तो हमने जो है विड्थ दे दिया और ये फिर हमने लेंथ दे दिया और ओके कर दिया। तो अभी अगर आप देखेंगे तो ये क्या हो गया है, फुली डिफाइंड स्केच हो गया है, यानी ये स्केच कहीं पर इधर उधर मूव नहीं कर सकता। नीचे भी देखेंगे तो यहाँ पर लिखा हुआ आ रहा है फुली डिफाइंड। तो कब ये अंडर डिफाइन होता है, कब ये फुली डिफाइन होता है, इसको हम देख लेते हैं। तो हम चले जाते हैं बैक और बैक में हम देख रहे हैं कि ये जो है ब्लू कलर में है और अगर हम इसको पकड़ लें, देख रहे हैं कि ये क्या हो रहा है, चेंज हो रहा है, यानी इसकी पैरामीटर्स चेंज हो रही हैं। हम चाहते हैं कि इसकी जितनी पैरामीटर डिफाइन करें उतना ही रहे, इसकी जितने आवश्यक डायमेंशन, चूँकि रेक्टेंगल है तो रेक्टेंगल में कितने डायमेंशन होते हैं, दो होते हैं, तो हमने यहाँ पर इसकी डायमेंशन दे दिया और इसकी डायमेंशन दे दी। अब ये क्या हो गया, ब्लू से ब्लैक में कन्वर्ट हो गया। इसका मतलब ये हुआ कि जितनी इसको डायमेंशन की ज़रूरत थी उतनी डायमेंशन दिया जा चुका है और अब ये फुली डिफाइन हो चुका है। अगर ये डिफाइन नहीं होता तो फिर ब्लू कलर में दिखाता, अब ये ब्लैक कलर में दिखा रहा है। एक स्थिति और आती है जब आप ज़्यादा डायमेंशन दे देते हैं। जैसे हमने क्या किया, इस डायमेंशन की ज़रूरत नहीं थी फिर भी हमने दे दिया। इस केस में ये या तो रेड और नहीं तो ब्लू हो जाए, सॉरी येलो हो जाता है। तो फिर इस स्थिति को हम बोलते हैं ओवर कांस्टेंट।
यहाँ पर ये एक क्लोज स्केच बन गया और इससे अगर हम बाहर निकलें तो फिर हम कोई भी थ्री डी टूल अप्लाई कर सकते हैं जो इस पर अप्लाई हो सकता है। हमने फीचर पे क्लिक किया और एक्सट्रूड पे क्लिक किया। एक्सट्रूड हमेशा नॉर्मल डायरेक्शन में मटेरियल को ऐड करता है। इसका मतलब कि ये क्या कर सकता है, ऊपर की तरफ मटेरियल ऐड कर सकता है, नीचे की तरफ मटेरियल ऐड कर सकता है। कई कंडीशन हो सकते हैं, चूंकि जहां पे स्केच बना हुआ है उसके एक तरफ कम भी हो सकता है और एक तरफ ज़्यादा भी हो सकता है। पर ये काम कैसे कर रहा है, बाई डायरेक्शनल काम कर रहा है। अगर हम एक तरफ चाहें कि ड्राफ्ट दे दें, दूसरे तरफ हम ऐसा भी रखें तो भी ये हम कर सकते हैं। हमने ड्राफ्ट को ऑन किया और कुछ ऊपर ड्राफ्ट दे दिए और नीचे वाले फेस को हमने ऐसा ही रखा, तो ये कुछ इस प्रकार से ऑब्जेक्ट बन गया। इस ऑब्जेक्ट में अगर हम ज्योमेट्री की बात करें तो फिर देखिए ये ऑब्जेक्ट में अगर हम तीन एजेस जहां पर मिलते हैं उसको हम बोलते हैं वर्टेक्स। ये जो है जो हम सेलेक्ट कर रहे हैं इसको हम फेस बोल सकते हैं या फिर सरफेस बोल सकते हैं। जिस पर ये बना हुआ है वो क्या है, प्लेन है। अगर हम ये जो ब्लैक ब्लैक डार्क पॉइंट दिखाई दे रहा है इसको हम बोलते हैं एज। तो इस वीडियो में इतना ही, आगे हम एक्सट्रूड को डिटेल में देखेंगे। Till then bye and take care.